और सीढ़ियों की चढ़ाई चढ़ने का मजा ही कुछ और आ रहा है। तो आप वीडियो पर कंटिन्यू बने रहे। अभी मैं आपको दर्शन करवाने वाला हूँ।
कितनी सीढ़ियाँ है?
चालीस, इकतालीस, इकतालीस, ये होगी आपकी
कितनी सीढ़ियाँ है? इकतालीस,
छह सौ इकतालीस,
छह सौ इकतालीस हो गई।
पीछे जो आप पहाड़ी देख रहे हैं उस पहाड़ी के ऊपर सावित्री माता जी यहाँ पे आई थी। ब्रह्मा जी से रुष्ट होकर सावित्री माता इस पहाड़ी पर आई थी और उन्होंने यहाँ पे बैठ के तप किया था और सावित्री माता यहाँ तप करते हुए यहीं विलीन हो गई। तो ये आप मेरे पीछे देख रहे हैं यहाँ रोप वे, और रोप वे वहाँ से आपको नीचे से आपको पंद्रह मिनट के अंदर अंदर ऊपर लेके आ जाएगी। और अगर आप सीढ़ियों से आना चाहते हैं तो सीढ़ियाँ यहाँ पे तकरीबन बताया जाते हैं आठ सौ से साढ़े आठ सौ के लगभग यहाँ पे सीढ़ियाँ बताया जाता है। तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। दोस्तों आज मैं आपको लेके आ गया हूँ सावित्री माता के मंदिर पे, जहाँ बताया जाता है कि यहाँ पे ब्रह्मा जी ने तप किया था। तो गाइस अभी मैं सावित्री माता के मंदिर जा रहा हूँ और पहुँचने वाला हूँ। आप मेरे पीछे का व्यू देख सकते हैं, उसी पहाड़ी पर ये सावित्री माता का मंदिर स्थित है, जो मैं आपको लेके जाके वहाँ पे दर्शन करवाने वाला हूँ। तो वीडियो पे आप कंटिन्यू बने रहे। यहाँ एक बोर्ड लगा हुआ है जो मैं आपको पढ़ा देता हूँ, देख सकते हैं आप यहाँ पे बोर्ड लगा हुआ है। और साइड
और गाइज यहाँ बोर्ड पर यहाँ पे जो इतिहास लिखा हुआ वो आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पे तपस्या में लीन हो गई थी savitri mata, जो इस बोर्ड पे लिखा हुआ है। इधर से हम चलते हैं तो यहाँ पे ये हमें सड़क देखने को मिलती है और सामने पर्वत पर आप देख पा रहे होंगे savitri mata का वहाँ पे मंदिर है, जहाँ उन्होंने तपस्या की और वहाँ लीन हो गए। अभी आप हम इधर से चलते हैं तो मंदिर परिसर में यहाँ पे मेन गेट पर हम पहुँच चुके हैं। इधर देखेंगे तो आपको काफ़ी यहाँ पे खाने पीने की यहाँ पे शॉप दिख जाएगी, आप कुछ भी यहाँ पे खा पी सकते हैं। और यहाँ पे ये मेन गेट है जो कि आपको यहाँ पे मेन गेट देखने को मिलेगा। इधर ये फव्वारा सिस्टम यहाँ पे देखने को मिलेंगे। और इधर हम आते हैं तो यहाँ पे रोपवे स्टेशन है। सामने हम जाते हैं तो ये राइट हैंड साइड में रोपवे स्टेशन है। अगर आप रोपवे के ज़रिए जाना चाहते हैं तो आप रोपवे के ज़रिए जा सकते हैं। यहाँ छोटी सी बच्ची है जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो ये हम रोपवे स्टेशन देख सकते हैं। अगर आपको रोपवे के ज़रिए जाना हो तो आप savitri mata के मंदिर परिसर में रोपवे के जरिए पहुंच सकते हैं। यहाँ पे टाइम टेबल लिखा हुआ है और यहाँ से आपको टिकट लेना है, रोपवे में आप बैठ के जा सकते हैं।
गाइस savitri mata का मंदिर है जो पहाड़ी की चोटी पर स्थित है और काफ़ी ऊंचाई पर है। अगर आप रोपवे की सहायता से जाना चाहते हैं तो यहाँ से आप टिकट लेकर रोपवे की सहायता से जा सकते हैं। और अगर आपको सीढ़ी चढ़ाई करते हुए जाना है तो ये मार्ग सीढ़ियों से जाता है, जो कि आप यहाँ सीढ़ियाँ चढ़ के भी माता के दर्शन कर सकते हैं। तो गाइज अभी हमने चुना है सीढ़ियों से चढ़ाई करते हुए हम savitri mata के मंदिर तक पहुँचेंगे। और सीढ़ियों से चढ़ाई का मज़ा कुछ और है, ताकि मैं आपको प्रॉपर वीडियो दिखा सकूँ। सीढ़ियाँ की चढ़ाई मैं आपको बता दूं, यहाँ से चार सौ पाँच सौ के लगभग यहाँ पे सीढ़ियाँ बताई जा रही है और एक घंटे का पूरा समय लगता है savitri mata के मंदिर पहुँचने के लिए। आप मेरे पीछे का व्यू देख सकते हैं, यहाँ सीढ़ियाँ है, उन सीढ़ियों के द्वारा हम चढ़ते हुए माँ सावित्री के मंदिर तक पहुँचेंगे।
गाइज आप यहाँ देख सकते हैं रोपवे, ये आप जो स्टेशन से रोपवे रवाना होकर यहाँ से ये निकल रहा है, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं रोपवे का खूबसूरत नज़ारा। इसमें काफ़ी लोग बैठे हैं और रोपवे के माध्यम से वो मंदिर तक पहुँच रहे हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं रोपवे यह जा रही है। तो आप रोपवे के ज़रिए और सीढ़ियों में दोनों भी में एक चॉइस कर सकते हैं और आप मंदिर जा सकते हैं।
गाइज आप मेरे पीछे का व्यू देख सकते हैं और पीछे पहाड़ी पर आपको सावित्री माँ का मंदिर, सावित्री माता का मंदिर यहाँ पे देखने को मिलेगा। जो हम यहाँ पे चढ़ाई करते हुए जाएंगे, सावित्री माता ने यहाँ पे बैठ के तप किया था और यहीं सावित्री माता इन पहाड़ियों पे विलीन हो गई थी, पत्थर की मूर्ति बन गई थी। तो वो मैं आपको भी दर्शन करवाने वाला हूँ। इतिहासकार का यहाँ पे मानना है, इतिहास और कथाओं में कथाओं में ये बताया जाता है कि ब्रह्मा जी से रुष्ट होकर savitri mata यहाँ पे आई थी और इन पहाड़ियों पर इन्होंने savitri mata ने तप किया था। बताया जाता है कि ब्रह्मा जी ने इस स्थान पे pushkar में यहाँ पे यज्ञ किया था और यज्ञ के दौरान जब savitri mata नहीं आई थी तो यहाँ पर किसी ब्राह्मण की लड़की को ब्रह्मा जी से विवाह करके यज्ञ में बैठा दिया गया था। यज्ञ में बैठने के बाद जब यज्ञ शुरू हुआ उसके बाद में वहाँ पे अचानक savitri mata आ चुकी थी और आने के बाद में वहाँ ये दृश्य देखती है और savitri mata ब्रह्मा जी को श्राप दे देती है कि आपका एक इकलौता मंदिर एक इसी जगह pushkar में रहेगा, आपको सिर्फ यहीं पूजेंगे। savitri mata के मंदिर में यहाँ पे काफ़ी संख्या में यहाँ पे सुहागन औरतें आती है, सुहागन महिलाएं आती है जो अपने पति के लिए यहाँ पे मनोकामना मांगती है, अपने पति के लिए लंबी आयु की मनोकामना savitri mata से मांगती है। तो यहाँ पे काफ़ी संख्या पे यहाँ पे औरतों की संख्या आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। हालांकि यहाँ पे सब आते हैं, स्त्री पुरुष आते हैं, लेकिन महिलाएं यहाँ पे आती है अपने पति की लंबी आयु की कामना के लिए। और
गाइस पौराणिक मान्यता अनुसार बताया जाता है कि पृथ्वी पर वज्र नामक नामक राक्षस अत्याचार करता था और ब्रह्मा क्रोधित होकर वज्र नामक राक्षस का वध कर देते हैं। राक्षस से पाप से मुक्ति दिलवाने के लिए देवी देवता ब्रह्मा से विनती करते हैं और यज्ञ के लिए प्रार्थना करते हैं और ब्रह्मा जी उसके लिए राजी भी हो जाते हैं। अगले दिन सभी देवी देवता उपस्थित होते हैं, लेकिन savitri mata उपस्थित नहीं थी और मुहूर्त का समय निकला जा रहा था। तब देवराज इंद्र ने गुर्जर समुदाय की एक लड़की से ब्रह्मा जी का विवाह करवा दिया और यज्ञ शुरू करवाया। बाद में अचानक सावित्री जब यज्ञ शुरू होता है तब सावित्री अचानक पहुंच जाती है और ब्रह्मा जी के साथ दूसरी लड़की को यज्ञ में बैठा देखकर वह क्रोधित हो जाती है और ब्रह्मा जी को श्राप दे देती है कि आज के बाद आपकी पूजा कहीं नहीं होगी। श्राप को देखते ही सभी देवी देवता चूक गए और उन्होंने श्राप लेने की मांग की, लेकिन माता ने इनकार कर दिया। और अंत में माता सावित्री ने कहा कि दुनिया में सिर्फ pushkar शहर में ही इनकी पूजा होगी और ये बात कहकर वह ऊंची पर्वतमाला पर चली गई।
अड़तीस, इकतालीस, चालीस, इकतालीस, इकतालीस, ये होगी आपकी
कितनी सीढ़ियाँ है? कितनी सीढ़ियाँ है? इकतालीस,
छः सौ इकतालीस हो गई।
छः सौ इकतालीस हो गई। छः सौ इकतालीस अब कंटिन्यू जारी है।
जी हाँ, कंटिन्यू।
Okay okay.
और यहाँ देख सकते हैं आप एक एक करके रोपवे के जरिए यहाँ पे लोग आ रहे हैं और savitri mata के मंदिर में पहुँच रहे हैं, जो कि आप यहाँ रोपवे देख सकते हैं। यहाँ पे एक एक करके यहाँ पे लोगों को ले जाया जा रहा है रोपवे के जरिए। और मैं अभी सीढ़ियों से चढ़ाई करते हुए जा रहा हूँ, जो आपको दिखाते हुए जा रहा हूँ वीडियो बनाते हुए।
गाइस ये pushkar का व्यू देख सकते हैं आप, आपको घुमा के दिखा दूं। डिजर्ट सीन यहाँ से पूरी अरावली श्रृंखला यहाँ पे पहाड़ियों पे गिरी हुई है। और ये pushkar का जो व्यू है आप देख सकते हैं, काफ़ी मनोरम और खूबसूरत दृश्य आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और, और मैं अभी सीढ़ियों की चढ़ाई कर रहा हूँ, तो अभी अभी एक अंकल आए थे, उनसे मैंने पूछा कि आप कितनी सीढ़ियाँ उतर चुके हो, तो उन्होंने बताया छः सौ इकतालीस। और अगर नीचे से हम मान के चले, जब मैंने नीचे से चढ़ाई चढ़ाई शुरू की तो कम से कम सौ डेढ़ सौ मैंने सीढ़ियाँ चढ़ी थी। तो इसका मतलब ये होता है कम से कम ये 800 से 900 के अंदर अंदर ये सीढ़ियाँ आती है।
गाइस मैं आपको एक महत्वपूर्ण बात बता देता हूँ, ये जब वो रोपवे स्टेशन से रवाना होता है तो कुछ एक मिनट दो मिनट के लिए, कुछ देरी के लिए यहाँ पे रोपवे रुकते हैं। तो आप डरना मत, कई लोग डर जाते हैं कि ये रोपवे क्यों रुका, कहीं ख़राब तो नहीं हो गया। तो मैं आपको बता दूं, जब स्टेशन से रवाना होता है तो रोपवे एक दो मिनट के लिए यहाँ पे रुकता है। अब हम सीढ़ी सीढ़ियों की चढ़ाई करते हैं और यहाँ पे देखिए काफ़ी लोग दर्शन करने के बाद में सीढ़ियों से उतरते हुए आ रहे हैं, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं।
गाइस अभी थोड़ी आप विश्राम ले लिया है, काफ़ी गर्मी है और ये सीढ़ियाँ कम से कम आठ सौ साढ़े आठ सौ बताई जाती है, तो अभी थोड़ी थकावट भी हो गई है। तो धीरे धीरे एक एक करके हम सीढ़ियों पर चढ़ते जाएंगे, विश्राम भी ले रहे हैं। और 800 की सीढ़ियों सीढ़ियों की चढ़ाई करते हुए आपको थोड़ी थकान भी महसूस होगी।
तो गाइज मैंने आधी चढ़ाई तय कर ली है और अब खड़ी चढ़ाई आ गई है, तो अब बहुत मुश्किलों का सामना करते हुए चलना पड़ेगा। और यहाँ से आप pushkar का व्यू देख सकते हैं। अभी कुछ दूरी और बाकी है, अब हमें देखने को मिलेगी खड़ी चढ़ाई। गाइज यहाँ पे बंदर काफ़ी देखने को मिलेंगे, इनसे थोड़ा खाने पीने की वस्तु से थोड़ा बच के रहना। यहाँ पे देख सकते हैं कितनी यहाँ पे मस्तियाँ कर रहे हैं, ऊपर चढ़ रहे हैं, नीचे कूद रहे हैं। तो यहाँ पे खाने पीने की चीज़ें देते हैं तो आप दे दीजिए, वैसे वैसे आपको कोई परेशान तो करेंगे नहीं है, पर ये मतलब खाने पीने के लिए आते ही हैं। तो यहाँ पे ये देखने को मिलेंगे काफ़ी संख्या में, यहाँ पे आपको बंदर देखने को मिलेंगे, तो इनसे डरे ना और मतलब ये आपको कुछ नहीं बिगाड़ने वाले हैं, बस यहाँ पे मस्तियाँ करते हैं। आप खाने पीने की चीज़ें देना चाहते हैं तो इनको दे सकते हैं। और यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे कैसे छोटे छोटे बच्चे हैं जो देखो यहाँ पे चढ़ाई कर रहे हैं, देखिए कैसे चढ़ रहे हैं। यहाँ पे बहुत कोशिश कर रहा है चढ़ने की कि मैं चढ़ जाऊँ, लेकिन वो चढ़ नहीं पा रहा है, है ना। तो यहाँ पे काफ़ी बंदर आपको देखने को मिलेंगे। तो थोड़ा खाने पीने की चीज़ें लाते हैं तो थोड़ा बच के रखना, नहीं तो ये थोड़ा आपसे ले भी सकते हैं। आप समझ रहे हो ना बंदरों की हरकतें, आप तो जानते ही हो अच्छी तरह से, है ना। तो थोड़ा बच के भी ही रहना थोड़ा। और गाइज यहाँ पे एक प्राचीन कुंड है, पहले ये छोटा कुंड था लेकिन इसको अब थोड़ा बड़ा करके बना दिया है और इसको यहाँ पे जाली से कवर भी कर दिया है। यहाँ पहाड़ियों की चोटी से आप pushkar का नज़ारा, यहाँ का व्यू देख सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत यहाँ पे नज़ारा देखने को मेरे को मिल रहा है। और इधर हम कुछ दूरी पे थोड़ा चलते हैं तो यहाँ पे कुछ कच्चा मकान यहाँ ढांचा दिख रहा है, देखते हैं क्या है। तो यहाँ से हम देखते हैं तो यहाँ पे कुछ ऐसा हमारे को देखने को मिलता है।
और यहाँ पे आप कुंड देख सकते हैं, कुंड की हालत आप देख सकते हैं, यहाँ पे कितनी लोगों ने गंदगी फैला रखी है। तो सभी से हाथ जोड़कर विनती है कि ऐसी पवित्र जगह पर आप ये गंदगी ना फैलाएं और ऐसी प्राचीन कुंडों को आप गंदगी फैलाकर अपने पाप के भागीदारी ना बने। आपसे विनती है साफ सफाई रखें। और गाइस यहाँ पर हम मंदिर में चलते हैं और मंदिर में आपको मैं savitri mata के दर्शन करवाता हूँ। तो वीडियो पर आप कंटिन्यू बने रहे। अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं बंदर बैठे हैं, यहाँ पे मजे ले रहे हैं खाने पीने के और यहाँ पे लोग दर्शन कर रहे हैं। तो हम मंदिर परिसर के अंदर में दोस्तों मैं पहुंच चुका हूं। आप यहाँ मंदिर परिसर में यहाँ पे काफ़ी श्रद्धालुओं की भीड़ आप यहाँ पे देख सकते हैं। लोग आ रहे हैं और यहाँ पे दर्शन कर रहे हैं माता रानी के। इधर से आप प्रसाद भी ले सकते हैं और यहाँ पे लाइन लगी हुई है और लाइनों में एक एक करके यहाँ पे savitri mata के सभी लोग दर्शन कर रहे हैं। यहाँ पे बेसब्री से लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि माता रानी को हमारे को दर्शन हो जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप यहाँ पे काफ़ी श्रद्धालुओं की भीड़ थी और मैंने अब देखा है यहाँ पे दो बजे पट खुलते हैं तो एक घंटा मेरे को बाहर वेट करना पड़ा। तो मैं बारह से दो बजे तक ये बंद रहता है और दो बजे के बाद में ये खुलता है। तो आप सभी को मैं टाइमिंग बता देता हूँ। आप सुबह मॉर्निंग में आ सकते हैं, इसके बाद में बारह बजे ये बंद हो जाता है मंदिर और बाद में दो बजे खुलता है। तो दो बजे बाद में आपको यहाँ पे कुछ ऐसी भीड़ देखने को मिलेगी। तो आप दो बजे से बारह बजे से पहले पहले आके दर्शन कर ले। बारह बजे के बाद में अगर आप आते हैं तो फिर दो बजे खुलेगा, दो बजे के बाद ही आप दर्शन कर पाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं गाइज, यहाँ पे माता रानी के आप दर्शन कर सकते हैं, लाइव दर्शन कर सकते हैं। दोस्तों ना तो आप मंदिर परिसर में फ़ोटो ले सकते हैं और ना ही वीडियोग्राफी कर सकते हैं, इसके लिए आपको परमिशन लेनी होगी। मैंने आपको लाइव दर्शन करवा दिया है, माता रानी आप दर्शन कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ मंदिर के अंदर फोटोग्राफी न करें, मंदिर में मोबाइल कैमरे का प्रयोग नहीं करें। तो आप यहाँ पे किसी प्रकार का मोबाइल यूज़ ना करें, नहीं तो आपको यहाँ पे डांट भी खानी पड़ सकती है। तो ये परिक्रमा मार्ग में मैं जा रहा हूँ, यहाँ परिक्रमा मार्ग आप में देख सकते हैं। और यहाँ माँ शारदा है जो कि बताया जाता है, जो कि ये माँ शारदा है वो यहाँ पे आई थी और उन्होंने यहाँ पे savitri mata के मंदिर पे यहाँ पे तपस्या की थी और यहीं अंतर्लीन हो गई थी, जो कि आप माता शारदा के यहाँ पे प्रतिमा देख सकते हैं। और यहाँ आप माता शारदा के यहाँ प्रतिमा ऊपर की तरफ इनको तस्वीर देखने को मिलेगी। और यहाँ पे एक शिलालेख लिखा हुआ है, वो भी आप शिलालेख यहाँ पे पढ़ सकते हैं, जो कि अब देखिए गाइस ये शिलालेख आप पढ़ सकते हैं। और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ अठारह सौ छियासी ईस्वी में तीर्थ यात्रा के दौरान जब ये यहाँ पे आई थी और इस पहाड़ी पर चढ़कर श्री सावित्री मंदिर के आहते में समापित हो गई थी और यहीं इन्होंने पूजा के लिए यहाँ पे मंदिर बनाया गया था, जो प्रतिष्ठा दिवस आठ अक्टूबर बीस इक्कीस ईस्वी यहाँ पे लिखा हुआ जो कि आप पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों मैं अब मंदिर के परिसर से बाहर आ चुका हूँ और यहाँ पे रोपवे स्टेशन आप देख सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, फिर से मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ में, नई जगह के साथ में। इजाज़त दीजिए मुझे। जय हिंद, जय भारत माता, जय savitri mata.